नमस्कार, SM News में आप सभी का स्वागत है आज हैं हम कलम के उस जादूगर के साथ जिनोंने अपनी कलम से पूरे देश प्रिदेश की निगाहों और बहुजन समाज की अवाज को बदल के रख दिया है शांती सरुब बौजी जो अपनी किताबों से ही नहीं अपने वैक्तित्त्ते से भी पूरे देश के उपर हावी होके सर चड़कर बोते हैं शांती सरुब जी आपका हमारे चैनल में स्वागत है शांती सरुब जी आप बहुजन समाज को रिपरजेंट्स करते हैं बहुजन समाज की बात करते हैं बहुजन समाज की किताबें चापते हैं सभी महनुभाओं की किताबें आपके सम्मे प्रकाशन से आई हुई है अधिकतर लोग जब हम लोग मिलते हैं या आपके सामने भी आई होगी बाबा सहाब के जो फोटो है लोग चाहते हैं कि वो गांधी की फोटो की जगे बाबा सहाब का फोटो अलगा रहा है जबकि फोटो का कोई विशेश नहीं होता है लेकिन क्या कारण है कि वो लोग ऐसा चाहते हैं बहुजन समाज के लोग कि जो नोट के उपर फोटो होना चा ये गांदी का नहीं उसके बारें बताएं देखें बात आपने बिल्कुल ठीक पूछी है कि वास्तों में जो इस देश का बहुजन समाज है जो आज अपने दुश्मनों को और अपने दोस्तों को पहचानने में कामियाब हुआ है तो उसे गांदी जी बहुत अखरते हैं कारण क्या है कि बैवरले निकोलस एक इंगलिश राइटर है उन्होंने इंशाइड एशिया नाम की एक किताब में बाबा साब के बारे में लिखा है कि वो दुनिया के छे विद्वानों में से एक थे और उसी किताब में वो लिखते हैं कि बाबा साब के हवाले से कि इस देश के बहु जनों का गांधी से बड़ा कोई दुश्मन हुआ नहीं गांधी को राश्पिता कह देते हैं मैं इस मत्व से सहमत नहीं हूँ राश्पिता वो होता है जिसकी विचारधारा पर उसका राश्ट चलता है गांधी एक सोटी लेकर चलते थे लंगोटी पहन के चलते थे मगर सोटी लंगोटी तो नहरुन ने सुविकार नहीं की शास्त्री जी ने भी सुविकार नहीं की वीपी सिंग ने भी स्विकार नहीं की आज का जो नरेंद्र मोदिय वो भी लंगोटी नहीं पहनता हाथ में सोटी लेके नहीं चलता ना उनकी विचार धारा तो ये थी कि आप खदर पहनो जंगलों में रहो पेड के उपर घोंसला बना के रहो वो साइन्टिफिक ग्रोथ के तो बिल्कुल पक्षमे नहीं थे मगर आज देश जो साइन्टिफिक ग्रोथ कर रहा है तो बाबा साहिब डाक्टर अमबेटकर की आइडिलोजी को फोलो करके कर रहा है तो जो राश्ट जिस महापुरुष के रास्ते पर चलता है वो ही राश्ट पूरुष है वो ही राश्ट पिता है तो बाबा साहिब डाक्टर अमबेटकर को ये सरकार भुला देना चाहती है इस देश की जनता बाबा साब को अपने सिरोधारी रखना चाहती है और जो सरकार तो गांधी को इस्थापित करना चाहती है जनता बाबा साब को इस्थापित करना चाहती है गांधी में अपने जो हमारे अधिकारों का हत्या हुई है वो तो गांधी के मार्दियम सही हुई है और गांधी को बापू कहते हैं हमारे बाबा साब को बाबा कहते हैं मैं तो दिल्ली वाला हूँ न हमारे बाप को कहते हैं बाबा और बापु कहते हैं बाप के बाप को तो बहुत अंतर है बाप में और बापु में गांधी एक दाई थे बाबा साहब हमारे जो भावनाए हैं उसके हिसाब से देखा जाये तो वह हमारी मा थे दाई कभी मी मा का इस्थान ग्रेंड नहीं कर सकत वो तो एक थोड़ा से पैसे के लालस में तनखा के लालस में एक बच्चे का लालन पालन करती है वो इमानदारी से करे या बेइमानी से करे वो बात अलग है मगर मा तो मा होती है ना बच्चा तो उसके जिगर का टुकरा होता है वो तो उसके अपनी जान पर खेल कर भी अपन की रक्षा करती है उसका पालन पॉर्शन करती है तो मा में और दाये में जो अंतर है वो अंतर बाबा साहिब डाक्ट अमबेटकर में और गांधी जी में है अब आप यह देखिए जो हमारे भारत वर्ष का जो नोट है हर एक पर गांधी को ले आए हर एक पर गांधी को ले आ एक के नहीं है तो उन्हें एककर रखा हुआ है वो क्यों रखा हुआ है कि हमारे सबसे बड़े प्रह कर्मी समराथ अशोक की चार शेर की मूरती जो इस देश की सांस्कृतिक विरासत की पृतिनी दी है जिन्दा पृतिमा को तुमने निरस्थ करके गांधी का और समराट चौक का क्या मुकाबला है साहब मगर इस सरकार ने बड़ी गल्तिया की है एक गल्ति ये भी की है जंता किसी भी हालत में कांधी को सुविकार नहीं कर रही है और अगर उसको स् Preferis कार रही है नई बता दो जब 2 October आता है, कितनी जैनतिय मनती हैं जैनता में सब सरकारी महक्मों में कारकरम होते हैं, सरकारी लोग होते हैं मगर बाबा साहिब डांक टम्बेटकर की जैनति का यह आला में साहब दो महीने पहले शुरू हो जाती है और दो महीने बात तक चलती है और ना केवल दिल्ली में चलती राजधानी में ना केवल महराष्ट में चलती है उनके होमलेंड में बलकि सारी दुनिया में उनकी जेंतिय मनाई जा रही है जो जो समय बीटता जा रहा है बाबा साहिब डां ब्रवचन हुए थी उसमें डैडी एंशिवराज इन एक परवचन दिया था और उसमें कहा था कि डैड अमबेटकर दें लिवड़ अमबेटकर यानि के जो मृत मरत मबेटकर हैं जो मरे हुए अमबेटकर हैं वो जीवित मबेटकर से अधिक शक्ति शाली है तो बाबा पर बाबसाहईब डांक टम बेटकर की शक्ति उनके जाने के बाद आज सारी दुनिया में बड़े अराम से आप देख सकते हैं। उनके उपर रिसर्च सेंटर्स उनके नाम पर स्कूल कोलिज सारी दुलिया में खुल रहे हैं अमरीका में केनेडा में जर्मनी में इंगलेंड में पैरिस में जापान में ताइवान में वियतनाम में चीन में आस्टेलिया में न्यूजिलेंड में जहां जहां हमारा संपर्क ह हम देखते हैं कि सब जगा बाबा साहिव डांक टम बेटकुर को इस्थापित करने का काम कर रहा है गांधी जी की छवी धूमिल होती जा रही है बाबा साप की छवी परबल होती जा रही है यह आज के इस जमाने का सबसे बड़ा सत्य है जो व्यक्ति गीता में यकीन रखता ह जो व्यक्ति अंद विश्वास में वर्ण आश्रम में यकीन रखता हो वो इस देश का नायक कभी नहीं हो सकता हां शड्यंतरों से आप उसको नायक बना सकते हैं मगर जनता की भावनाओं के आधार पर गांधी जी को रद्ध कर दिया है यह आज का सबसे बड़ा सत्य है आप थे हैं मैसा शांती सरूप बाव जी जन्नों ने बड़ी खूब सूरती से बताए कि आज क्यों बहुजन समाज का हर यूवा यूपती और लोग क्यों चाहते हैं बाबा साहब का नोट पे फोटो हमारी चलंच से बात करने लिए बहुत बहुत धन्यवादा आपका से अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुं सकें आप पे सबसे पहले